बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नर्सरी क्लास। आज है हमारा इंग्लिश का लेसन कैपिटल लेटर वी से रिलेटेड। तो डियर टीचर्स, आज के लेसन में जो हमने एक्टिविटीज़ करनी है उसका मटेरियल प्लीज़ रेडी कर लीजिए। टास्क हमारा यही है कि हम कैपिटल लेटर की रिकग्निशन उसकी इनिशियल साउंड के साथ डेवलप कर रहे हैं। कुछ साइट वर्ड्स और वोकेबलरी के जो वर्ड्स हैं वो बच्चों के साथ शेयर करेंगे। बहुत सारे वर्ड्स बच्चों को ऑलरेडी आते हैं, वोकेबलरी जो शेयर हो रही है उसके साथ बहुत सारी बातें आती हैं, आपने वो उनसे रिट्रीव करवानी है और उनकी करेक्ट प्रोनाउंसिएशन पे फोकस करना है। तो प्यारे बच्चों, स्क्रीन पे देख के बताइए आपको क्या-क्या नज़र आ रहा है। पहले जो Activity है, ये फ्लैश कार्ड की जो आपको नज़र आ रही है स्क्रीन पे, वो क्या है? एक वॉज है, उसके अंदर से फ्लावर ग्रो कर रहे हैं, बाहर फ्लावर निकल रहे हैं। तो ये क्या है? ये जो पॉट है, इसको वैसे पॉट भी कहते हैं, लेकिन जिसके अंदर स्पेशली फ्लावर्स लगाते हैं उसको कहते हैं वॉज। वॉज, ज़रा सोचिए आपके घर में वॉज है या कहीं आपने किसी और के घर में वॉज देखा है, किसी फ्लावर शॉप में कभी गए हैं वहाँ वॉज देखा है? अभी आपने सोचना है और टीचर को फिर इसका जवाब देना है। ये एक म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट है, क्या कहते हैं इसको? इसको इट्स लाइक अ गिटार, लेकिन इसको यहाँ शोल्डर पे रखते हैं और उसके ऊपर जो है जो स्ट्रिंग्स होती हैं उसको एक ऐसी स्टिक के साथ बजाते हैं। इसको क्या कहते हैं? किसको इसका नाम आता है? It's a violin. Violin, was violin. तो शुरू की क्या आवाज़ है? व, विक्ट्री वाला व। और लेटर जो है कैपिटल, इसका नाम है वी। वी, वी की साउंड व, वह नहीं है टीचर्स, ये है व, व, from front of the lips व। और इससे जो हमने भी वोकैबुलरी डिस्कस की वॉज, और हमने क्या डिस्कस किया वायोलिन, वो दोनों के शुरू में व की साउंड आती है। सो टीचर्स, डब्ल्यू की साउंड में और वी की साउंड में जो डिफरेंस है वो साउंड की जो है वो उस क्वालिटी का है जो हम प्रोड्यूस करते हैं। व जो है वो आपके फ्रंट ऑफ द लिप्स और आपकी ज़बान से प्रोड्यूस होता है, लेकिन जो वो यानी डब्ल्यू की जो साउंड है जो आगे आएगी उसके लिए इनको हलक से थोड़ा सा साउंड का जो है वो इफेक्ट देना होता है, इसलिए वो और वह का डिफरेंस है जो लेसन में आप इनको क्लियर करेंगे। सो, बच्चों, आपको अपने पेज के ऊपर आज का कैपिटल लेटर वी नज़र आ रहा है। Good. So can you show me a sign of V with your hands? Can you show me the sign? The capital letter V. So the capital letter V and the small letter v are the same. Slanting line, another slanting line upward, down and then up. It's a one stroke alphabet. So there's a poem also and an art corner activity, और बच्चे वेट कर रहे होंगे कि आर्ट कॉर्नर Activity हमने करनी है, लेकिन अभी नहीं।
पहले आप करेंगे टीचर के साथ प्रैक्टिस इस साउंड की, उस वोकेबलरी की, और फिर टीचर आपको कुछ पाइप क्लीनर्स देंगी या हो सकता है स्ट्रॉस दे दें या कोई स्ट्रिंग्स दे दें, और उससे आप बनाएंगे प्यारे प्यारे छोटे छोटे फ्लावर्स जिनको आप किसी पेपर कप के वॉज में प्लांट करेंगे। सो टीचर, वैसे तो this is this is an activity for artificial flowers because इनको फ्लावर मेकिंग भी आएगी, लेकिन अगर आप रियल फ्लावर्स के सीड भी इनके साथ प्लांट करवाना चाहें तो वो Activity, Activity भी कर सकती हैं using a paper cup. And please do not use a paper cup, आप पॉलीथीन का कप या प्लास्टिक का कप ले लें। जब तक सीड्स बड नहीं कर जाते तब तक आपको उस पेपर कप को सेव रखना है, इसलिए आप प्लास्टिक का या किसी ऐसे मटेरियल का कप ले लीजिए या कोई टिन ले लीजिए जिसके अंदर वो काफ़ी देर तक रिटेन कर सके और पानी देने से वो ख़राब ना हो। So these are suggested activities for you. और आज देखते हैं जो हमने कैपिटल लेटर अभी बच्चों को सिखाया, क्या उनको उसका नाम याद हो गया? वी। देखिए कितना आसान है, आप तो अपनी फिंगर्स से भी शो कर सकते हैं। कैपिटल लेटर वी और उसकी साउंड क्या है? व, व। Very good. Oh, very good is also with the sound V. Very good. Now this is a picture of a vase, but it looks colorless. So what you're going to do, you're going to read V, V, vase, क्योंकि ये आपका साइट वर्ड है। वॉज का मायने क्या है, यानी गुलदान को कहते हैं जिसमें प्यारे प्यारे फूल लगाते हैं, और फिर आपने इस गुलदान में यानी वॉज में फ्लावर्स में कलर करना है। The other word for you today is a musical instrument called a violin. Violin starts with the capital letter V, sound V, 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 violin. So teachers, ये आज इनके साइट वर्ड्स हैं, इनको आपने अपनी वोकैबुलरी वॉल पे लिखना है। आप किसी चार्ट पेपर पे लिख के लगा लें, बोर्ड पे लिख के बार बार दिखाएं। इनको आज वॉज और वायोलिन ये दोनों वर्ड्स आने चाहिए। कलरिंग के बाद, डिस्कशन के बाद डेफिनेटली I am sure कि इनको याद रह जाएंगे कि उन्होंने आज जो साउंड की है वो कौन सी थी, क्योंकि उन्होंने घर जाके भी वॉज जैसी जो चीज़ें या ऐसी चीज़ें जिनके शुरू में वो की साउंड आती है वो आइडेंटिफाई करनी है, Worksheet कंप्लीट करनी है, राइटिंग की प्रैक्टिस करनी है और वॉज और वायोलिन को इन्होंने पढ़ना भी सीखना है। सो टीचर आज इनकी लिसनिंग, स्पीकिंग, रीडिंग सारों को हमने एड्रेस करना है और फिर by the end of the lesson आपने बच्चों को एक पोएम भी सिखानी है। So are we ready to sing the poem? Good. Vegetable van, vegetable van, driving around the village, in the valley going around, whoa, whoa, whoa. Now this poem also has the sound of today. क्या साउंड है आज की हमारी? वो, वो vegetable, वो van. Can you see that? And I can see another wo. Can you see it?
Valley, and I can see it in front of village, and I can also see in the word driving. तो देखा कितने सारे वो तो मुझे यहीं पे नज़र आ गए। सो टीचर्स, इसी तरह ही जब बच्चों को साउंड की, फेस की रिकग्निशन होती है तो प्रिंट मटेरियल से वो आपको ढूंढ के दिखा सकते हैं, and that is the best activity for their recognition. तो अभी बच्चों क्या करेंगे, जब आपने सारा काम कंप्लीट कर लिया तो टीचर एक दिन आपके साथ करेंगी एक वोल्केनो बनाने का साइंस एक्सपेरिमेंट। टीचर इस एक्सपेरिमेंट का मटेरियल नीचे Lesson Plan में दिया गया है और स्टेप्स भी दिए गए हैं। आपको चाहिए होंगे कुछ प्लास्टिक बॉटल्स, एक कंटेनर जिसके अंदर आप इनको सैंड या किसी ऐसे मड से इकट्ठा रखेंगी, बोतल में डालेंगी आप थोड़ा सा पानी, सिरका, और जब आप इसमें डालेंगी बेकिंग सोडा तो ये जल्दी से बबल करके बाहर आ जाएगा, लाइक अ वोल्केनो इफेक्ट। तो इसकी जो है बहुत सारी डिफरेंट एक्टिविटीज़ की वीडियोस भी यूट्यूब पे आपको मिल जाएंगी और Lesson Plan में ऑलरेडी इसकी इंस्ट्रक्शंस आपको दी गई हैं। तो क्लासरूम में इसको परफॉर्म करने से पहले टीचर्स आप पहले एक छोटा सा ट्रायल अपने पास घर पे या स्टाफ रूम में करके देख लीजिए कि आपको कितनी क्वांटिटी में बेकिंग सोडा डालना है ताकि वो बहुत ज़्यादा बड़ा जो है वो ब्लो अप ना बन जाए। तो टीचर्स प्लीज़ आपने बच्चों के साथ ये एक्सपेरिमेंट लाजमी करना है, बच्चे are going to enjoy it. और ये वो वोल्केनो की Activity है और यही आज का हमारा जो है साउंड भी है और लेटर भी है। और रियल कोई वीडियो हो तो इनको ज़रूर दिखाइएगा about volcanoes. So please carry on with the activity, take care of yourself. अल्लाह हाफिज़।